नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन आप सभी का द डिबेट में। मैं ब्रजेश मिश्रा हूं। विकास दुबे जैसे दुर्दांत अपराधी सिस्टम की विफलता का प्रतीक है। यह बयान ब्रजेश मिश्रा का नहीं है, यह बयान किसी विपक्ष के नेता का नहीं है, यह बयान किसी सामाजिक व्यक्ति का नहीं है, यह स्टेटमेंट सत्ता पक्ष का भी नहीं है। यह सच्चाई और यह कड़वी बात और यह हकीकत का आईना सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश चीफ जस्टिस बोबड़े ने दिया है, वो भी आज विकास दुबे मामले में सुनवाई के वक्त। विकास दुबे जैसे अपराधी सिस्टम की विफलता का प्रतीक हैं। ये जमानत पर कैसे हैं, सुप्रीम कोर्ट हैरान है। ये जमानत पर कैसे था, इस बात पर सुप्रीम कोर्ट शॉक्ड है। शॉक्ड होना भी चाहिए, लेकिन शायद हमारे काबिल वकीलों ने, हमारे काबिल दोस्तों ने सर्वोच्च न्यायालय के माननीय मुख्य न्यायाधीश महोदय को इस बात से अवगत नहीं कराया कि विकास दुबे ने थाने के भीतर घुसकर एक राज्य मंत्री की हत्या कर दी थी। तीस पुलिस वाले उस हत्याकांड के गवाह थे। तीस में से किसी पुलिस वाले ने विकास दुबे के खिलाफ गवाही नहीं दी। यह किसके विफलता का प्रतीक है? यह किसके सिस्टम का फेल्योर है? गवाही नहीं दी गई तो उन लोगों के खिलाफ क्या कार्रवाई की गई? यह किसकी विफलता का प्रतीक है? विकास दुबे जैसे अपराधियों को पालने पोसने, उनको पुष्पित और पल्लवित करने वाले अफसरों के खिलाफ, नेताओं के खिलाफ, उद्योगपतियों के खिलाफ कोई कार्रवाई हुई क्या? उन्हें जज भी, कई जज साहबान ने भी विकास दुबे को जमानत दी थी। विकास दुबे निर्दोष साबित हुआ था संतोष शुक्ला राज्य मंत्री हत्याकांड में, सबके सामने हत्या की थी। बताया जाए कि उन तीस पुलिस वालों के खिलाफ क्या कार्रवाई हुई, बताया जाए कि उस समय सरकारी वकील कौन थे, पैरवी में क्या बातें रह गईं। विकास दुबे एक व्यक्ति का नाम नहीं है, उत्तर प्रदेश में यह आपराधिक चरित्र है। आपको हर जिले में, हर कमिश्नरी पे, हर इलाके में सैकड़ों विकास दुबे भरे पड़े हैं। यह तो एक उदाहरण मात्र था। इससे ज्यादा खूंखार, इससे ज्यादा दुर्दांत, इससे कहीं ज्यादा अधिक खूंखार और बढ़े हुए मनोबल के दुर्दांत अपराधी समाज के भीतर बैठे हुए हैं। सिस्टम की विफलता का प्रतीक वो हैं। सिस्टम की विफलता का प्रतीक करप्ट पॉलिटिशियन है। सिस्टम की विफलता का प्रतीक करप्ट आईएएस ऑफिसर्स हैं। सिस्टम की विफलता का प्रतीक इनको पालने पोसने और इनसे पैसे खाने वाले भ्रष्ट आईपीएस अधिकारी हैं। पुलिस वाले भी हैं, उनके नीचे के लोग भी हैं, समाज भी है, मीडिया भी इसके लिए जिम्मेदार है।
अकेले बात ये किसी विकास दुबे की नहीं हो रही है भाइयों बहनों, ये बात समझ लीजिए। सिस्टम के भीतर की ये सड़ांध आज की नहीं है, ये 1985 से उत्तर प्रदेश में शुरू हुई आ, माफियाओं की ये राजनीति है और आज 2020 तक चली आ रही है। ना तो किसी में क्षमता है, ना कोई इन्हें रोक सकता है, ना कोई इन्हें टोक सकता है और ना कोई इनके खिलाफ निर्णायक कार्रवाई कर सकता है। अगर इस बात का दावा कोई कर रहा है तो वो दावा झूठा है। मैं चुनौती के साथ इस बात को कहने के लिए तैयार हूं और इस बात पर घंटों डिबेट भी की कर ली जाए। End of the day Vikas Dubey जैसे लोग, विकास दुबे जैसे दुर्दांत आतंकवादी अपराधी, इनको इतना अंदर से इनके मनोबल कैसे बढ़ा हुआ होता है? कारण सिस्टम में बैठे लोग हैं, कारण सिस्टम में बैठे इनके मददगार हैं, कारण इनसे काम लेने वाले लोग हैं, कारण ये खुद सुपारी किलर है, किलर जैसे लोग हैं जो दूसरों के कहने पर काम को अंजाम देते हैं। ये वो लोग मजबूत हैं, इनके कनेक्शंस अगर तलाशे जाएंगे तो आपकी आंखें चौंधी आ जाएंगी। विकास दुबे तो एक मामूली प्यादा था, मैं फिर कह रहा हूं, विकास दुबे से कहीं ज्यादा दुर्दांत, खतरनाक, डेंजरस, समाज के लिए कलंक और पूरी की पूरी किसी भी सभ्य समाज को बर्बाद कर देने वाले अपराधी इसी उत्तर प्रदेश में बैठे हुए। लेकिन जज साहब को फिलहाल विकास दुबे दिखा। विकास दुबे के प्रकरण पर उन्होंने ये टिप्पणी की कि ये सिस्टम के फेल्योर होने का नतीजा है। आप देखिए, सरकारें किसी की भी आती और जाती हैं, वकीलों, सरकारी वकीलों का एक सेट सरकार के साथ आता है और सरकार के साथ जाता है। क्या हम क्वालिटी बहस कर पा, करवा पाते हैं? क्या मुकदमों की पैरवी ठीक से हो पाती है? इस पर कभी विचार किया गया? क्या हम अपना प्रोसिक्यूशन सिस्टम, अभियोजन सिस्टम को ठीक कर पाए? नहीं कर पाए। एक उपलब्धि बताई जाती है कि हमने ई प्रोसिक्यूशन सिस्टम लागू कर दिया। तो भाई साहब, कंप्यूटर बहस करने नहीं जाएगा ना, जाएंगे तो वकील साहब ही। आप उनको देखिए कि आपने किसको मेरिट पे रखा हुआ है, अपराधियों के क्या निक्सस चल रहा है, पूरी एक लंबी श्रृंखला है। जब चादर उठेगी तो जो कुछ दिखेगा वो आप बड़ा भयावह दृश्य होगा, कोई देख नहीं पाएगा। तो ये सिर्फ विफलता उत्तर प्रदेश सरकार की नहीं, उत्तर प्रदेश की पुलिस की नहीं, एक समाज के रूप में हम सब की भी है। ये एक सामूहिक विफलता का नतीजा है विकास दुबे जैसे लोग, जो हर सरकारों में पला, हर सरकारों में बढ़ा, हर सरकारों ने आगे बढ़ाया। कोई विकास दुबे को बढ़ाता है, कोई मुख्तार अंसारी को बढ़ाता है, और कोई बदन सिंह बद्दो को भगवा देता है, जो Facebook पर लिखता है catch me if you can, catch me if you can. एक अपराधी पुलिस के अभिरक्षा से भाग जाता है, आज तक उसका पता नहीं है, Facebook पर लिखता है catch me if you can, मतलब तुम्हारी दम हो तो मुझे पकड़ के दिखाओ, हिंदी में ये कहते हैं। तो ऐसे ऐसे क्रिमिनल्स यहाँ भरे पड़े हैं। तो आपने सिस्टम को ठीक करना है। एक विकास दुबे के मर जाने से बहनों भाइयों क्या उत्तर प्रदेश में अपराध खत्म हो जाएगा? आप दिल पे हाथ रखिए और ये बात को कहिए, खत्म हो जाएगा क्या? नहीं खत्म होगा। विकास दुबे खत्म हुआ है, उसके इरादे नहीं खत्म हुए। एक विकास दुबे खत्म हुआ है लेकिन वो दुर्दांत नियत नहीं खत्म हुई। एक विकास दुबे खत्म हुआ है लेकिन समाज में उस तरह की दरिंदगी नहीं खत्म हुई। एक विकास दुबे के चक्कर में आठ पुलिस वाले शहीद हुए लेकिन पुलिस के अंदर की मुखबिरी नहीं खत्म हुई। वर्दी में बैठे हुए गद्दारों को क्या ढूंढा गया क्या? कोई ड्राइव चलाई गई क्या पूरे उत्तर प्रदेश में? इनको ढूँढने के कोई तरीके ईजाद किए गए क्या? कुछ नहीं किया गया। नैतिकता नैतिकता को तो एक तरफ रख दीजिए। और आज बिल्कुल ठीक बात कही भारत के सर्वोच्च न्यायाधीश ने, मुख्य न्यायाधीश ने, कि ये देश रूल ऑफ लॉ से चलता है। जिन्हें गलतफहमी है कि वो रूल ऑफ लॉ नहीं, जो उनकी जुबान से निकलेगा वो रूल है, वो भारी गलतफहमी में है। लोकतंत्र में आपको इसके खामियाजे भी भुगतने पड़ेंगे। देश कानून से चलता है, देश संविधान से चलता है, देश किसी के मुँह से निकली हुई बात से नहीं चलता। ये लोकतांत्रिक देश है, सिस्टम को ठीक करने की जरूरत है। न्याय होता दिखना भी चाहिए, यह भी प्रतीक है। जनता का भरोसा डेमोक्रेसी है। डेमोक्रेसी हमसे सब्र मांगती है, डेमोक्रेसी हमसे न्याय मांगती है और न्याय होते दिखना भी मांगती है। यह होती है एक वाइब्रेंट डेमोक्रेसी, लोकतंत्र। और भारत का जो क्रिमिनल जुडिशियल सिस्टम है परफेक्ट है। देर क्यों होती है उसमें? देर सिस्टम के कारण होती है, हमारे आपके कारण होती है, वकीलों के कारण होती है, सरकारों के कारण होती है, गलत पैरवी के कारण होती है, पुलिस की कमजोर इन्वेस्टिगेशन के कारण होती है, जुडिशियल सिस्टम में इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी से होती है, न्यायिक अधिकारियों की कमी से होती है। इन पर बात करने की जरूरत है बहनों भाइयों। एक विकास दुबे के मामले में जाँच आयोग बिठाया गया है। भारत की सर्वोच्च अदालत यानी सुप्रीम कोर्ट के रिटायर जज और एक डीजी रैंक के रिटायर अफसर को कमेटी में लाया जाएगा। परसों यानी बुधवार को इस मामले पर सुप्रीम कोर्ट में फाइनल हियरिंग होगी, तब पता चलेगा कि कौन होगा। तो अभी जो यूपी सरकार ने एसआईटी और एक हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज को कमेटी बना रखी है, इसकी प्रासंगिकता अब लगभग खत्म होगी। वही कमेटी होगी और ये कमेटी जाँच करेगी फाइंडिंग्स क्या हैं, और सिर्फ विकास दुबे मामले की जाँच नहीं करेगी, उसका बाद का भी जितने इनकाउंटर्स हुए हैं और जो पुलिस एक्शंस हुए हैं उनकी भी जाँच करेगी। लिहाजा परेशान वो सब कोई हैं जो इस प्रोसेस का हिस्सा रहे हैं, इस ऑपरेशंस में जो जो भी हैं उन सब के लिए संकट है।
तो आज हम इसी विषय पर डिबेट करना चाहते हैं कि क्या यह वाकई में सिस्टम की विफलता है और क्या ये एक व्यक्ति विशेष तक मामला है या फिर वाकई में सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की बात को स्वीकारते हुए हम अपने सिस्टम को ठीक करें। दो ही बातें हैं, बाकी सारी बातें बेकार हैं। तो आज मेरे साथ नवीन श्रीवास्तव बीजेपी के स्पोक्स पर्सन हैं, राजपाल कश्यप जी समाजवादी पार्टी से हैं, सुरेंद्र राजपूत जी कांग्रेस से हैं, सीबी पांडे साहब रिटायर्ड जज हैं, Rajesh Rai ji former IPS officer हैं और विशाल तिवारी जी ये वो शख्स हैं जिन्होंने जो याचिकाकर्ता के एडवोकेट हैं, मेरे साथ दिल्ली स्टूडियो से ज्वाइन कर चुके हैं, और वीरेंद्र सिंह जी हमारे स्टेट हेड। बहुत बहुत स्वागत और बहुत धन्यवाद आप सभी का मेरे साथ इस कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। तो भाई नवीन जी, मैं आपसे शुरू करना चाहता हूं। आज तो बड़ी कड़ी टिप्पणी की, राज्य की कानून व्यवस्था पर भी सवाल उठाए।